Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. हम लोगों ने वैसे तो जो कंसेप्ट है नेशनल Development का और वो एक इंडिविजुअल के Development के साथ कैसे या तो मर्ज होता है या कन्फ्लिक्ट में आता है, इसको देख लिया था। एक हमारा ये छोटा सा यहाँ पर बॉक्स रह गया है, देखते हैं क्या पता हमें यहाँ से कोई काम की इंफॉर्मेशन मिल जाए, तो इसको देखते हैं एक बारी। एवरेज इनकम, जो एवरेजेस है ना, they are useful for comparison, लेकिन यहाँ पर जो ऊंच नीच का भेदभाव होता है ना, जिसको हम लोग डिस्पैरिटीज कहते हैं, राइटर हमसे ये बोल रहा है कि एवरेजेस वैसे तो ठीक है कंपैरिजन पर्पस के लिए, लेकिन ये डिस्पैरिटीज को छुपा लेता है। कैसे, इसको देखते हैं। सपोज करो दो कंट्रीज हैं, देखना पुराना ये एग्जांपल देखना सब लोग, ये दो कंट्रीज हैं, एक कंट्री है ए, दूसरी कंट्री है बी। हम लोग ये मान लेते हैं कि उस कंट्री के अंदर सिर्फ पाँच सिटीजन रह रहे हैं, मतलब पाँच नागरिक रह रहे हैं ए कंट्री में, पाँच नागरिक रह रहे हैं बी कंट्री में। अब अगर हम लोग यहां पर देखें इनकम एवरेज क्या होता है, एवरेज ऐसे ही निकलता है ना प्रान्या कि पांचों को कंबाइन करके इतनी ये जो भी नंबर निकलेगा 9500, 10,500, 9800, 10,000, 10,200 डिवाइडेड बाय 5, ऐसे ही होगा ना एवरेज। ठीक है, देखा इतनी मैथ्स तो मुझे भी आती है। <laughs> तो जो भी इसका एवरेज निकल कर आएगा, एबीसी नंबर और एक्स वाई जेड नंबर, जो भी यहां पर एवरेज निकल कर आया, ठीक है। अब लेकिन यहां पर जो डिस्पैरिटी हाइड हो रही है वो क्या, मान लो कि इनकम बहुत ज्यादा है प्रान्या दोनों कंट्रीज में, अच्छा खासा एवरेज निकल कर आ गया, छोड़ दो फर्क को, छोड़ ही दो एक बार के लिए कि ए में ज्यादा है एवरेज इनकम, बी में ज्यादा है, ठीक है। लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं, हमने तो Development के बहुत सारे पैरामीटर देखे थे, अगर हम कंट्री ए में हैं जहां पर इनकम बी के कंपैरिजन में ज्यादा है, लेकिन क्या ये श्योर शॉट है पॉसिबल that हम उस कंट्री में हैप्पी होंगे? आज के टाइम में अगर मान लो कि आपको प्रान्या बंदा पटाना हो और उसका एक विला हो, ये हो, तो आपकी इमेजिनेशन कहां तक जाती है, कौन सी कंट्री तक बताओ? हाँ इंडिया, ये सही बात है, इंडिया में भी तुम्हारे आशिक हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन, लेकिन मुझे एक बात बताओ, जैसे आपने कहा इंडिया वाली बात, ये हमने एग्जांपल कल भी डिस्कस करा था, लेकिन अगर आपका दुबई में एक विला हो, बुर्ज खलीफा के अंदर आप रह रहे हो मान लो, ठीक है, कोई भी कंट्री मतलब मान लो आप रह रहे हो, कि ये जरूरी है कि आप अंदर से खुश होगे? नहीं ना। तो यानी कि ये, ये वाला जो टेक्स्ट है हमें ये बता रहा है सिर्फ एक मेटेरियलिस्टिक प्लेजर ही इंसान की Development इंश्योर करवा सकता है क्या?
एक, एक इसका एग्जांपल देता हूं बस, ये वाली जो ये बात कह रहा है ना, इस बात को, इस टेबल को भूल जाओ, इसी को अगर मैं ये लिख दूं, आपने मूवी देखी है दिल धड़कने दो, कितनी कितनी पॉश लाइफस्टाइल होती है, लेकिन उसमें ये दिखा रखा है ना कि आपके पास अगर इतनी औकात भी हो ना कि आपके पास प्राइवेट जेट हो, जरूरी नहीं है आप अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड होगे, है कि नहीं? किस चीज की कमी होती है उनके परिवार के पास उस मूवी में बताओ? हर कोई ऐसी इमेजिनरी लाइफ चाहता है कि नहीं चाहता कि भैया बोर हो रहे हैं तो अपनी बंदी को लेकर प्राइवेट जेट पे उड़ गए <laughs> लेकिन क्या खुश? तो Perhaps some of us may like to live in country B if we are assured of being its fifth citizen, भले ही हम पांचवें सिटीजन हो, ठीक है, but if it is a lottery, ये जो डिसाइड करेगी कि हमारी सिटीजनशिप का नंबर क्या होगा, तो हम ये प्रेफर करेंगे भैया कि हम कंट्री ए में ही रहते हैं। मतलब वो आपसे ये बोल रहा है कि देखो जहां पर आपकी वेलबींग इंश्योर नहीं होती ना, तो वहां पर आपका रहने का मन भी नहीं कर सकता, क्योंकि एक कंट्री में रहने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि आपको अपनी इनकम से प्यार है या लाइफस्टाइल से प्यार है, बहुत सारी चीजें देखनी पड़ती हैं। यार मान लो कोई, मैं आपसे एक रशिया मान लो, ठीक है, माइनस डिग्री में वहां पर टेम्परेचर जाता है, ओके, बर्फीला इलाका। अब आपको बर्फ से प्यार ही नहीं है, इस ठंडी जगह पर रहना नहीं है, घूमने फिरने के लिए वो पर्पज से ठीक लग रहा था। मान लो प्राण आपकी शादी हो गई वहां पर, ठीक है, और आप रशिया चले गए, आप न्यूजीलैंड चले गए, आइसलैंड चले गए, ठीक है, किसी भी कंट्री चले गए। अब आपका वहां पर मन ही नहीं लग रहा कि यार ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन से तो ठीक थी, लेकिन यार भाई जिंदगी कैसे बिताऊं यहां पर, यार मुझे नहीं चाहिए ये सब लाइफस्टाइल, मुझे वो वापस चाहिए। कोई बात नहीं, मैं इंडिया में जाके झोपड़पट्टी वाले एरिया में रहने को तैयार हूं, लेकिन मुझे रहना ही नहीं है यहाँ पर, मेरा दिल खुशी ही नहीं है। हो सकता है कि नहीं हो सकता बताओ? तो यहां पर यह बोल रहा है वो आपसे राइटर, किसी कंट्री में हो सकता है कि लोग जो हैं अमीर हो और लोग हद से ज्यादा गरीब भी हो, ठीक है। एवरेज इनकम यूज करने का क्राइटेरिया जो है वो निकाला भी जाए कि कैसे इनकम जो है लोगों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होती है, लेकिन ये एक हिडन बात ये कह रहा है कि जरूरी नहीं है इससे एक इंसान का वेलबींग इंश्योर हो जाएगा, क्योंकि wellbeing is not only about average income. क्या दिल्ली में जो ट्रैफिक लाइट पे अगर पुराने गाड़ी खड़ी हुई है, Bugatti Veyron, Ferrari, Aston Martin, कुछ भी, लेकिन जरूरी उसमें बैठने वाला पर्सन जो है वो दुनिया का सबसे हैप्पीएस्ट इंसान हो, उसकी जिंदगी में कोई गम ना हो, नहीं ना? ये चैप्टर तो भर भर के भर भिगो भिगो के जूते मार रहा है यार। <laughs> Income and other criteria.
इनकम तो देखो छोड़नी नहीं है, हर हर एक टॉपिक के अंदर हम इनकम को इसलिए लेकर चल रहे हैं, क्यों? बिकॉज इनकम तो एक जरूरी है ही एस्पेक्ट Development का, नहीं, चाहे वो कंट्री की हो चाहे वो इंडिविजुअल की हो, है ना। जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था नेशनल Development के कंसेप्ट में हमने देखा था, हमने इनकम एंड अदर गोल्स को भी देखा था, तो ऐसे ही हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं इनकम एंड अदर क्राइटेरिया, ठीक है। When we look at individuals aspirations and goal, जब हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर्स में इस चैप्टर में, तो हमें ये देखने को मिला था लोग सिर्फ बेटर इनकम के बारे में नहीं सोचते हैं, उनके कुछ अन्य गोल्स भी होते हैं। हमने इन सारे पहलुओं के ऊपर बात कर रखी है प्राण्या, सिक्योरिटी, उनको रिस्पेक्ट मिले, है ना, इक्वल ट्रीटमेंट मिले और फ्रीडम मिले। ये सारी चीजें इंडिविजुअल एक दिमाग में लेकर अपने चलते ही है। याद है ना वो कॉल सेंटर वाली बात और नाइट की जॉब की बात, है ना। सिमिलरली जब हम एक नेशन के बारे में सोचते हैं, जिस भी रीजन के बारे में सोचते हैं जहां पर हम रह रहे होते हैं, हम लोग एवरेज इनकम के अलावा हम लोग दूसरे एट्रीब्यूट्स को भी कंसिडरेशन में लेते हैं, ठीक है। जैसे मुझे एक बात बताओ प्राण्या, आपको कोई ये कहे कि मैं आपको विला दे दूंगा और वहां पर आपका स्विमिंग पूल होगा, आलीशान गाड़ी होगी, सब कुछ होगा, आप एक बंगलो में होगे, ठीक है, लेकिन आपको कोई ये बोले तुम्हें रहना है झारखंड के जंगलों में अंदर जाकर, बताओ, ये भी, ये भी तो, ये भी तो एक क्राइटेरिया है ना। मतलब मान लो, मतलब जंगलों के अंदर, मतलब मान लो कहने का मतलब ये है दूर दूर तक कोई इंसान नहीं मिलेगा। जैसे दिल्ली में एक एरिया है प्राण्या, आप जानते हो कि छतरपुर है ना, दूर दराज का इलाका है कि भैया रात को अगर एक मतलब एक थैली दूध लेना हो ना, और इंसान की औकात इतनी हो कि भैया वो एक करोड़ भी खर्च करने को तैयार है, तो दूर दूर तक नहीं मिल सकता वो वहां पे, मानते हो? नोएडा गुड़गांव में कुछ सोसाइटीज ऐसी हैं मयूर कि आपको राशन लेने के लिए मतलब पांच रुपए का धनिया लाने के लिए गाड़ी उठानी पड़ेगी, पैदल नहीं जा सकते आप, मतलब बाहर इतनी है क्योंकि पास नहीं है वो, है प्राण्या ऐसी जगह पर, ऐसी जगह है कि नहीं है? हम लोग क्यों नहीं रह रहे हैं वहां पर? द्वारका तक भी आप रह रहे हो तो इनकन्वीनियंस थोड़ा बहुत फील होता होगा प्राण्या, थोड़ा बहुत मैं कह रहा हूं, एज कंपेयर टू जब आप मेरे से मिलने जनकपुरी आते हो डेली, है ना। तो यहाँ पर आपको लगता है ना कि यार सीधे पास है, मेट्रो पास है, रिक्शा फटाफट ले लिया, खाने पीने की इतने सारी चीज़ें हैं, सब्जी वाले की दुकानें हैं, अब मंगल बाजार लग रहा है, बुध बाजार लग रहा है, ये सब कुछ चहल पहल में भी पर्सन जैसे मतलब मान लो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट लाइफ बिताता है। अब आपको एक धनिया लाने के लिए बार बार गाड़ी उठानी पड़े तो ये तो बेफालतू की फिजूल खर्ची नहीं है, बताना जरा। ऐसी लाइफ बिताकर क्या कर लोगे, है ना। रात को आपका बॉयफ्रेंड कह रहा है कि मुझे तेरे साथ दिल्ली में खानी है, अब आप कह रहे हो बेबी यार वो तो हो नहीं सकता है, गाड़ी में पेट्रोल नहीं है और हम जाएंगे टाइम वेस्ट होगा और अब कहीं जाए रात को यार, छोड़ फ्रिज में ब्रेड एंड बटर पड़ा हुआ है वही खा लेते हैं। वो छोड़, सुबह मैसेज आया आपको प्राण्या मुझे तेरे साथ नहीं रहना। <laughs> ठीक है, तो टेबल 1.3 आपको क्या दिखा रहा है? आ, ये आपको पर कैपिटा इनकम दिखा रहा है हरियाणा की, बिहार की और केरला की। ठीक है, देखो ये पर कैपिटा इनकम क्या शो कर रहा है कि यहां पर लोगों की जिंदगी कहां पर बेटर ऑफ है? बताओ अशप्रीत, कहां बेटर ऑफ है लोगों की कंडीशन? बोलो बोलो, देख देखिए बोलो, ये सामने ये रहा फिगर आपके सामने, हरियाणा है ना, उसके बाद और उसके बाद बिहार। लेकिन मयूर मुझे ये बताओ, एवरेज इनकम यहां पर बिहार के एक सिटीजन की कम है, और ये इकोनॉमिक सर्वे कह रहा है, एक साल पुराना इकोनॉमिक सर्वे आपको कह रहा है, latest, one of the latest economic survey, ये आंकड़ा दे रहा है आपको। लेकिन क्या ये चीज जरूरी है कि एवरेज इनकम बिहार में कम की हो और हरियाणा का पर्सन हर एक एट्रीब्यूट्स में in terms of security, respect, equal treatment, freedom, वो सारे अपने Development के क्राइटेरिया को एंजॉय कर रहा हो, है ना? क्यों प्रान्या, है, हो, हो सकता है ऐसा कि मतलब हरियाणा की इनकम एवरेज ज्यादा दिख रही है एक सिटीजन की तो वो ज्यादा अच्छी लाइफ बिता रहा हो? बताओ सब लोग मुझे जरा, सब लोग इस चीज का आंसर दो फटाफट। हो सकता है ऐसा जैद? क्या कह रहे हो? हाँ, नहीं हो सकता। अशप्रीत, क्वेश्चन समझ में आया मेरा? हो सकता है ऐसा? बताओ, हरियाणा का बंदा अगर एवरेज इनकम ज्यादा हो तो वो ज्यादा अच्छी लाइफ एंजॉय कर रहा हो। प्रान्या, एक बिहारी नागरिक की सिटीजन का एवरेज इनकम कम हो सकती है, लेकिन जब वो गाना बजेगा तो लगाई ले जब लिपस्टिक, क्या नाचेगा वो, ना माहौल देखेगा ना इधर उधर देखेगा, कहाँ मैं मेट्रो में हूँ, कहाँ मैं पार्लियामेंट में हूँ, क्या चल रहा है, उसके अंदर से यू नो इलेक्ट्रिक करंट दौड़ पड़ता है, नहीं? और ये भी जरूरी नहीं है कि नहीं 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 नहीं, मतलब, मतलब एक बात बता रहा हूं, और हरियाणवी कोई लड़की हो, हो सकता है उसकी एवरेज इनकम कम हो, वो हरियाणा में भले ही रह रही है, कम हो उसकी, वो अब जस्ट जस्ट उस, जस्ट अभी उसने जॉब करना शुरू करी है, गुरुग्राम जाना शुरू करा है उसने, लेकिन गाना बज जाए बावन गज का दामन, फुर्ती तो उसके अंदर भी आएगी। ठीक है, तो बात यहां पर ये बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं डैट इनकम सिर्फ एक इकलौता क्राइटेरिया नहीं है फॉर इंश्योरिंग हैप्पीनेस वगैरह। जैसे प्रान्या हम लोग बात कर रहे थे इंग्लिश एजुकेशन वगैरह की, दिल्ली में दिल्ली में एक महीने की स्कूल की फीस लगभग सारा खर्चा मिलाकर आठ हजार से दस हजार के बीच में बैठती है, सारा खर्चा मिलाकर कह रहा हूं मैं, अलाउंस, ट्रैवलिंग वगैरह सब कुछ मिलाकर ऑन एन एवरेज। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि केंद्रीय विद्यालय का बच्चा या फिर कोई बिहार में अगर सरकारी स्कूल में बच्चा, बैठा बच्चा है तो वो IAS नहीं बन सकता?
दिल्ली का बच्चा सबसे नीच बच्चा है, ना वो इंग्लिश का है ना हिंदी का है, उसको कुछ नहीं आता। दस हजार पर मंथ जो उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट हो रही है वो सिर्फ एक मिट्टी का पुतला है, टेराकोटा फिगर है बस, वो उससे ज्यादा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जिंदा मरा हुआ इंसान है ना वो हिंदी का अखबार पढ़ सकता है ना इंग्लिश का अखबार पढ़ सकता है, तो सोच उसकी जाती नहीं। मैंने बताया था ना प्रीवियस लेक्चर में, मैक्सिमम गम, मैक्सिमम गम, my girlfriend is not talking to me, ये मैक्सिमम गम होता है दिल्ली के बच्चे का जो उसको नस काटने में मजबूर कर सकता है इतनी सी बात पे। दिल्ली के बच्चों, बच्चे स्कूल में जो होते हैं, अ, Pranya, they are not ready to face the real challenges of life. हल्की सी आंधी आई, ये द्वारका के आठ फ्लोर से कूद पड़ेंगे, ठीक है। तो एक्चुअली ये जो फिगर्स हैं of per capita net state domestic product, जैसे हम लोग पूरे देश को कहते हैं ना प्रान्या जीडीपी, ऐसी स्टेट की होती है एसडीपी, स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, कि आप पर्टिकुलर एक स्टेट में रह रहे हो तो वहां पर आपकी इनकम कितनी है, और जब इंटरनेशनल कंपैरिजन होगा तो देश के हिसाब से जीडीपी के कंपैरिजन में आपकी इनकम कितनी है, ये दो अलग अलग निकलती है, ठीक है। तो पर कैपिटा इनकम अगर स्टेट की देखी जाए तो हमें ये लगेगा आउट ऑफ द थ्री हरियाणा में हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम है, यानी कि एक आम नागरिक सबसे ज्यादा कहां पर कमा रहा है ऊपर वाले टेबल के हिसाब से, हरियाणा, केरला के बिहार, हरियाणा। और ये, और ये ना स्टोरी मेकिंग वाली चीज नहीं है ये अशप्रीत, ये स्टोरी मेकिंग वाली चीज नहीं है, इकोनॉमिक सर्वे दे रहा है डेटा ये, मतलब पुराने ये फालतू ऐसे ही नहीं है। इकोनॉमिक सर्वे क्या होता है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो कि इकोनॉमी के पास्ट परफॉर्मेंस के बारे में बताता है और फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बताता है, बजट से एक दिन पहले निकलता है। हमारे देश में पुराने बजट हर साल अब एक फरवरी को रिलीज होता है, अभी आने वाली एक फरवरी को आएगा, उससे जस्ट एक दिन पहले, एक फरवरी से एक दिन पहले कौन सी तारीख पड़ती है प्रान्या? थर्टी फर्स्ट जनवरी को हमेशा इकोनॉमिक सर्वे रिलीज होता है, ठीक है। This means that on an average a person in Haryana earned two lakh thirty six thousand one hundred forty seven rupees in one year, whereas an average person in Bihar के अंदर उसने लगभग फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज ही अर्न करे हैं, forty thousand nine hundred eighty two. तो अगर हम लोग पर कैपिटा इनकम को यूज करें as a measure of development, तो हमें ये लगेगा Haryana will be considered the most developed and the Bihar the least developed state of the three, यही लगेगा ना। लेकिन ये तो सिर्फ एक Development का एक कौन सा क्राइटेरिया हुआ है, ब्रॉड क्राइटेरिया हुआ कि नैरो क्राइटेरिया हुआ, बताओ? नैरो क्राइटेरिया हुआ, क्योंकि यहां पर सिर्फ हम किसको देख रहे हैं, और क्या जीने के लिए सिर्फ पैसा ही काम आता है क्या? हाँ। <laughs> एक हाँ, एक से एक प्रो लेवल के खिलाड़ी बैठे हुए यहाँ। <laughs> इकोनॉमिक सर्वे के एक डेटा को और देख लेते हैं, ठीक है। ये data economic survey plus national sample survey organisation और नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, इन सबने मिलाकर ये दिया है हमें। किसने दिया वो इंपॉर्टेंट नहीं है, डेटा जानते हैं एक बारी क्या बोल क्या रहा है। कह रहा है 2018 में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट पर थाउजेंड लाइव बर्थ, हमेशा कोई भी रेट हो वो पर थाउजेंड से ही कैलकुलेट होता है। हरियाणा में रहा 30, केरला में रहा 7, बिहार में रहा 32। ऊपर देखना जरा, ऊपर देखना, इनमें से सबसे डेवलप कौन था? हाँ, नीचे आप कहोगे कि ये जो नीचे स्टेट दे रखी है ऊपर वाली स्टेट से मैच कर रही है ऊपर, लेकिन हम बात कर रहे थे पर कैपिटा इनकम की। इन्हीं तीनों राज्यों को बेस बनाकर अब हम लोग देख रहे हैं दूसरे aspect of development. Infant mortality rate इतना रहा, लिटरेसी रेट 2017-18 में रहा 82, केरला में 94 और यहां 62। और नेट अटेंडेंस रेशियो पर 100% सेकेंडरी स्टेज पर, सेकेंडरी स्टेज कौन सी होती है स्कूल की, कौन सी होती है? टेन, मतलब बेसिकली टेंथ लेवल पर। और सीनियर सेकेंडरी कौन सी होती है? ट्वेल्थ तक। तो 14 से 15 साल के निब्बे निब्बियां कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? सॉरी प्रज्ञा, लेकिन मतलब फिर भी आंसर दो। <laughs> टेंथ में पढ़ते हैं, ठीक है। हम्म, नेट अटेंडेंस रेशियो यहां रही हरियाणा में 61, केरला में 83 और बिहार में 43। अब मुझे एक बात बताना, हम नीचे अभी देखते हैं इनको, इनका मतलब क्या होता है, लेकिन एक एक करके पहले बात करते हैं। बिल्कुल ध्यान से समझना, ठंडे दिमाग से सुनो, ठीक है। कुछ भी लिखने की अभी जरूरत नहीं है, लगे तो लिख लेना, लेकिन एक एनालिसिस समझो, ठीक है। बहुत अच्छे से समझना है इस एनालिसिस को, बहुत अच्छी आर्ग्यूमेंट्स पेश हो पाएंगे आप लोगों से इंटरव्यू रूम में आंसर लिखते हुए, एंड प्रान्या हमें भी फाइनल के आंसर्स लिखते हुए। नंबर वन, सबसे पहले जानते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या होता है। अच्छा मुझे पहले बताओ ये फीटिसाइड और इन्फेंसी में क्या फर्क होता है? जैसे हम कहते हैं कि, कि कोई एक बच्चे को ना मार रहा है, कोख में मार रहा है या फिर पैदा होने के बाद मार दिया, तो व्हाट इज फीमेल इन्फेंटिसाइड या फीमेल फीटिसाइड, क्या मतलब होता है इसका? कोख के, कोख के अंदर ही, वॉर्म के अंदर ही मार देते हैं, उसको क्या कहते हैं जब कोख के अंदर मारते हैं तो? फीटिसाइड। सब लोग, सब लोग ये नोट कर लो, फीटस फीटिसाइड यानी कि वॉर्म के अंदर ही पैदा होने से पहले ही निपटा दिया, ठीक है। और इन्फेंटिसाइड हाँ, जैसे वो एक सीरियल आता था, आप सबको याद होगा, देखो मैं रियलिस्टिक एग्जांपल देना प्रेफर करता हूँ। लाडो आता था एक कलर्स पर सीरियल, उसमें हरियाणा की यही कहानी बता रखी थी कि कोई भी लड़की जन्म लेती थी उस गांव के अंदर, दूध के बड़े से कढ़ाई में पतीले में उसको डाल दिया जाता था कि लड़कियां बोझ हैं, वो नहीं चाहिए हमें, है ना। तो infant mortality rate indicates that number of children that die before the age of one year. मतलब ये क्या चीज शो करता है, एक साल का कंप्लीट होने से पहले, प्रणय देख रहे हो बदकिस्मती, पहला हैप्पी बर्थडे नहीं मन पाया, पहला ही। और हर हजार में से लाइव बर्थ मतलब लाइव चिल्ड्रन बॉर्न, या इसको लाइव बर्थ भी कहते हैं प्राण्य, मतलब जो बच्चे मां की कोख से जन्म तो ले गए हैं लेकिन वो जिंदा बाहर निकले हैं मां की कोख से। अरे आप कहोगे ये क्या नॉनसेंस है, लेकिन प्राण्य ये भी तो हो सकता है ना कि कुछ भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा, लेकिन कुछ कॉम्प्लिकेशन हो गई और वो अंदर ही मतलब मर गया, उसके बाद बाहर निकालना पड़ा। कभी कभार ऐसा होता है ना, डॉक्टर कह देता है देखो your child is no more, लेकिन फिर भी हमें स्टिच क्या कहते हैं सर्जरी वगैरह करके निकालना पड़ेगा, वरना ऑब्वियसली बात है डेड बॉडी को थोड़ी ना रख सकते हैं, मतलब इन्फेक्शन वगैरह फैल जाएगा। और इस हाँ हाँ वही स्टिल बॉर्न, अरे वही नहीं, थ्री इडियट की नौटंकी नहीं थी, आ, वो क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं, ऑल इज वेल से पहले वो, वो भी तो ऐसे ही स्टॉप लॉस के साथ पैदा हुआ था मयूर, है ना, उसके बाद बढ़ा है वो बड़ी बड़े टाइम तक कंसोलिडेशन करने के बाद, है ना। <clears throat> तो <laughs> it indicates the number of children that die before the age of one year as a proportion of thousand life live birth in that particular year. यानी कि यहां पर दो चार क्राइटेरिया है प्राण्य, इसको मिस मत करना, कोई भी लोग मिस मत करना। सुगंधा, सबसे पहली बात यहां पर देखा जाता है, प्राण्य लिख लेना इनको, before one year. Infant mortality rate में प्राण्य क्वेश्चन आ सकता है एमसीक्यू की फॉर्मेट में कि इनमें से क्या क्या चीजें देखी जाती हैं when we are considering the infant mortality rate, ठीक है। एक तो एक साल, एक साल पहले, दूसरा हर हजार बच्चे, तीसरा उन्हीं हजार बच्चों के साथ जुड़ा जुड़ा हुआ एक concept live birth, not still birth. और ये सारी चीजें कैलकुलेट करी जाती है एक साल के अंदर अंदर। ये चार क्राइटेरिया है। तो प्राण्या बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन आ सकता है और लास्ट ऑप्शन आ जाएगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। अब देखो, हमें अगर हम सिर्फ एवरेज इनकम की बात करें तो काबिले तारीफ कौन दिख रहा था हमें? हरियाणा, है ना। कितनी वाहवाही हो रही थी इसके कि यहां रहो तो ज्यादा बेटर है एज कंपेयर टू केरला या बिहार। तो चलो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट को देखते हैं।
मतलब as compare to, as compare to Haryana Kerala second best option था ना, केरला सेकंड बेस्ट ऑप्शन दिख रहा है ना यहां पर, और, और बिहार तो बहुत ही कम दिख रहा है। लेकिन भाई बिहार सिर्फ दो कदम पीछे है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में, दो कदम सिर्फ पीछे, दो कदम। और केरला तो ऐसा है कि जिसने तशरीफ मार ली हरियाणा की इस केस में। यानी कि मुझे एक बात बताओ, ये जो नंबर आपको दिख रहा है ये ज्यादा अच्छी बात है नंबर होना कि कम अच्छी बात है, ये भी मुझे पहले बता दो, कई लोगों को इसमें भी कंफ्यूजन रहती है। है प्रान्या, ये नंबर अगर तीस से साठ हो जाए तो अच्छी बात है या फिर तीस से सात दिख रहा है वो अच्छी बात है, है ना? और ये कितने में से कैलकुलेट हो रहा है? Thirty by thirty by thousand, seven by thirty two, thirty two by one thousand. यानी कि हरियाणा में क्या केस है, हर साल हजार में से जितने बच्चे पैदा होते हैं तीस का क्या हो जाता है, डेथ हो जाती है। एक कब, कब डेथ हो जाती है? पहला हैप्पी बर्थडे आने से पहले ही, ठीक है। अब मुझे बताओ इनमें से बेस्ट परफॉर्मर कौन दिख रहा है? क्या आप बिहार को बोलोगे? अरे वाह वाह, यहां तो हजार बच्चे पैदा होते हैं, बत्तीस मर जाते हैं यार, नहीं ना, कितना कम मरे हैं। तो अब एक बात बताओ, हरियाणा में फिर एवरेज इनकम अगर भले ही ज्यादा मिल रही है तो गुरुग्राम में नौकरी करने का कोई, अगर मतलब एक स्टोरी मेकिंग की बात करें तो गुरुग्राम में नौकरी करने का कोई फायदा है?
वो सब हॉटलाइन से जुड़ गए।
नहीं नहीं, अरे एक स्टोरी की फॉर्म में बता रहा हूँ कि गुरुग्राम इतना हाई कैपिटल है, उधर इतनी इनकम मिलेगी, लेकिन इसको देखते हुए कि वहां पर जब बच्चा पैदा करोगे तो गारंटी नहीं है भाई एज कंपेयर टू केरला के बच्चा जी पाएगा कि नहीं। बताओ प्रन्या खुश हो गई, यहाँ क्यों नहीं है भाई, कॉफी वॉफी लौंडे वोंडे सब मिलेंगे। <laughs> क्या है? हाँ तिरुवनंतपुरम, नहीं वो भी सही है। लिटरेसी रेट, लिटरेसी रेट में देखते हैं भाई, एवरेज इनकम हरियाणा में ज़्यादा थी, वाह ये तो बहुत वाह वाही लुट, लुट, बटोर रहा था हरियाणा। अब देखते हैं, पहले लिटरेसी रेट का मतलब समझते हैं। It means the proportion of literate population in seven and above age group. सात साल और उससे बड़े जो एज ग्रुप के लोग हैं उन्होंने कितनी शिक्षा हासिल करी है। अब ये रेट ज्यादा होना चाहिए कि कम होना चाहिए बताओ? ज्यादा। बिहार का सिक्सटी टू,
परफॉर्मेंस ना हो।
बीस ज्यादा है एट्टी टू हरियाणा का, लेकिन इसमें भी बाजी कौन मार ले गया? केरला।
और इन्फेंट मोर्टेलिटी की रेट के अगर कंटेक्स्ट में अगर हम लोग बात करें, एक बारी पहले वाले क्राइटेरिया के ऊपर वापस आ जाओ, अगर हम बिहार में रह रहे हैं चाहे हरियाणा में रह रहे हैं तो बहुत ज्यादा फर्क है क्या? कोई गारंटी है क्या कि बच्चा नहीं मरेगा? बताओ, तीस और बत्तीस में कोई बहुत ज्यादा फर्क है क्या? मतलब अगर हरियाणा में एवरेज इनकम इतनी है, इतनी है, पांच से छह सात गुना ज्यादा है एज कंपेयर टू बिहार, लेकिन क्या वो हजार में से जितने बच्चे जीते हैं उनका पहला बर्थडे मनवा पाता है क्या हरियाणा? तो बिहार और हरियाणा में कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस है क्या? नहीं। उसके बाद लिटरेसी रेट में भी कौन आगे निकल गया? केरला। नेट अटेंडेंस रेशियो, इसको भी देखते हैं। Net attendance ratio is the number of children of age group. पहली बात तो ये याद रखना प्रान्या, सब लोग ये याद रखना, कीवर्ड है ये, बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है। नेट अटेंडेंस रेशियो हमेशा देखा जाता है in the age group of fourteen to fifteen years. वो बच्चे, एक सेकंड ये क्या हो गया, फोर्टीन टू फिफ्टीन ईयर्स, हम्म अब ठीक है, वो बच्चे जो कि स्कूल अटेंड कर रहे हो, ये फोर्टीन टू फिफ्टी ईयर्स वाले वो नहीं प्रान्या के पार्क में जाके वो फॉइल पेपर रख के उसके नशे कर रहे हैं वो, <laughs> ठीक है, सैनिटाइजर पी रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, अरे नशे हिंदुस्तान का लौंडे थिनर थिनर हिंदुस्तान के लौंडे लपाड़े कुछ भी सूंघने बैठ जाते हैं नशे के लिए, मौके मौके में उनको चाहिए भोले की गोली। <laughs> ठीक है, हाँ वाइटनर, सही बात है, वो फ्लूइड के ऊपर जो उसमें फ्लूइड होती है जो है ना। Net attendance ratio is the number of children in the age group of चौदह टू पंद्रह साल attending school as a percentage of the total number of children in the same age group. यानी कि चौदह से पंद्रह साल के एक पर्टिकुलर रीजन में, स्टेट में, देश में जितने लौंडे चौदह से पंद्रह, पचास नहीं सॉरी, चौदह से पंद्रह जितने लौंडे लपाड़े हैं इनमें से कितने लौंडे लपाड़े फालतू घूम रहे हैं या स्कूल जा रहे हैं, तो ये परसेंटेज ज्यादा होनी चाहिए कि कम होनी चाहिए? ज्यादा होनी चाहिए। और ये लेकिन किसमें से देखा जाता है? हर हंड्रेड में से। ये कीवर्ड है, ये कीवर्ड है। जैसे कि मैंने आपको ऊपर कीवर्ड लिखवाया था ना इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट का, तो आप इसको भी कीवर्ड मान लो प्रान्या, ये सब चीजें भी लिख लेना सब लोग। यहां पर कीवर्ड देखा जाता है, कीवर्ड जो है नंबर चीज, नंबर वन चीज देखी जाती है चौदह से पंद्रह साल, वो बच्चे स्कूल जाने चाहिए, ठीक है। तीसरी चीज ये है आउट ऑफ हंड्रेड देखा जाता है। और यहां पर कैसे गलत करवाएगा एग्जामिनर आपका क्वेश्चन प्रान्या, आउट ऑफ कितना दे देगा, थाउजेंड। और ये चीज़ हम लोगों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी सब लोग सुन लो अपार्ट फ्रॉम प्राण्या। अशप्रीत, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है हम लोगों के लिए, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे से रिलेटेड है तो ये, है ना, फालतू डॉक्यूमेंट नहीं है। अब क्या मैं इसके आगे लगा दूं 61 आउट ऑफ, जल्दी बताते जाओ, 100, 81, 83 out of 100, 43 out of 100। इन टेबल्स को ना ऐसे मिस नहीं करना चाहिए। अभी एक मिनट एनालिसिस करवाता हूँ, लेकिन एक बात सुन लो, इन टेबल्स को ऐसे मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्राण्या क्या होता है, टेक्स्ट तो हर कोई पढ़ के चला जाता है, रट्टू तोता भी याद कर लेगा। ये रियल दम तो ये है ना कि इसमें दिमाग कौन लगा पाता है। बताओ हम कितनी देर से डिस्कस कर रहे हैं इसको, लेकिन कितनी सारी बातें छुपी हुई हैं इसके अंदर, है कि नहीं? ऊपर वाले टेबल के साथ साथ लिंक है इसका, लेकिन ये टेक्स्ट नहीं बता रहा कि लिंक है इसका पहले वाले टेबल के साथ। लोग क्या करते हैं यहाँ पर ड्राइंग बनाते हैं, राजू लव्स रानी, रानी लव शीला, अपनी बुकों पर। हम्म, हरियाणा जहां पर सबसे ज्यादा एवरेज इनकम थी
मैंने दिए था
61 <clears throat> ही उसका नेट अटेंडेंस रेशियो है। हर 100 में से सिर्फ 61 लौंडे लपाड़े स्कूल जा रहे हैं। बिहार में 43।
बारह
इंस्टाग्राम पे रील भी देखी होगी आपने, है ना प्राण्या, इस बार मोदी, इस बार मोदी सरकार। और इसका एक रीजन और भी है अशप्रीत, इसका रीजन पता क्या है? कुछ साल पहले एक सीन आया था ना, वो स्कूल की खिड़की से लटक कर माँ बाप पर्चे फेंक रहे थे, अंदर चिट्ठे फेंक रहे थे। <laughs> यही, यही है वो, यही, यही देखो अशप्रीत आज पकड़ा गया, यही है वो, ठीक है। अरे यहाँ सब मिलेगा आपको, यहाँ आनंद कुमार भी मिलेगा, <laughs> यहाँ, यहाँ, यहाँ आपको सुपर थर्टी का बैच भी मिलेगा, और यहाँ आपको स्कूल से चिट्ठे पास करते हुए माँ बाप भी मिलेंगे। तो केरला, केरला इस चीज में भी बाजी मार ले गया,
हमसे नहीं जाएगा आप
83,
खाली है हाँ मना कर देता मैं पास।
83 आउट ऑफ 100। ये अच्छी चीज है कि बुरी चीज है? ज्यादा नंबर होना चाहिए कम होना चाहिए, है ना? और सबसे कम दिख रहा है बिहार का। लेकिन एक बात बताओ, हरियाणा में रुकने में जो हमें लग रहा था कि इतना बढ़िया चीज है, एवरेज इनकम यहाँ पर जाता है, क्या उसके अलावा जीवन के किसी भी एस्पेक्ट को इंप्रूव करने में मदद कर सकता है हरियाणा का राज्य हमारा? क्या बच्चा अगर जो होगा इतनी मेहनत के बाद, इतनी मुशक्कत के बाद, क्या संभावना है वो हरियाणा में अगर होगा तो जिएगा?
बारे में सौंप के ज्ञान
मतलब जो हमें आंकड़े दिखा रहे हैं,
पढ़ रहा है तुम बैठो इसलिए।
बच्चा यहां पर ज्यादा पढ़-, पढ़ा लिखा हो, निकलेगा कि नहीं निकलेगा as compare to other Kerala and other states? इतना भी नहीं है। नहीं, मैं कह रहा हूं कि इतना इनकम के हिसाब से जरूरी नहीं है कि ये सब चीजें हो पाए।
है ना? क्योंकि और भी मतलब हमारे पास ये चीज क्या शो कर रहा है प्राण्या, इसको गलत सेंस में लेकर मत जाना, लेकिन ये चीज ये शो कर रहा है हरियाणा से हमारे पास बेटर ऑप्शन है, बस हमारी क्या चीज मारी जाएगी, इनकम कम कमा लो कोई बात नहीं, लेकिन जिंदगी के अदर पहलू जो अदर Development के इंडिकेटर्स हैं उनमें पक्का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं दिखेगा। आपका बच्चा स्कूल जाएगा पक्का कुछ सूंघेगा नहीं, ठीक है, बोले की गोली नहीं लेगा, ठीक है, अच्छा खासा शिक्षित बनेगा, और हजार बार अगर हजार का टारगेट है, ठीक है, तो पक्का 93 जिएंगे उसमें से, मतलब nine, nine, nine hundred ninety three जिएंगे उसमें से, अगर हजार बच्चों का टारगेट आपका तो ठीक है। तो केरला सही है, और फ्री का नारियल पानी भी मिलेगा। तो ये टेबल क्या दिखाता है? फर्स्ट कॉलम शोज है, ये जो हमने पूरी की पूरी एनालिसिस पढ़ी ना, ये वही है। केरला के अंदर out of thousand children born, seven died before completing one years of age, but in Haryana जो बच्चे मर रहे थे पहला बर्थडे कंप्लीट होने से पहले वो तीस थे। तो एक बात बताओ फिर क्या फायदा, काय का फायदा इसका प्राण्या कि ये क्लेम कर रहा है कि एवरेज इनकम हमारे यहाँ ज्यादा है, ये वो है, जो कि लगभग तीन टाइम ज्यादा है एज कंपेयर टू केरला, तीन टाइम ज्यादा। On the other hand per capita income of Haryana is more than that of Kerala. अब ये चीज क्या शो कर रहा है? ये चीज शो कर रहा है that there is a paradoxical condition situation, there is irony in this case,
Yes.
ठीक है। तो वो ये कह रहा है आपसे, एक फालतू बात कर रहा है, just think of how dear you are to your parents, और हर एक बच्चा अपने माँ बाप के लिए कितना कीमती होता है। तो वो आपको ये सेंटी कर रहे हैं वाली बात बोलकर, वैसे कोई सेंटी होगा तो नहीं, लेकिन अगर हरियाणा में और बिहार में हुए होते तो जिन जिन के बच्चे मर गए हैं, इन हजार में से भी ये जो बत्तीस मर गए, तो प्राण्या आप ऐसा कहोगे क्या, क्या हो गया बत्तीस ही तो मरे हैं, जिसने करा उससे पूछो,
Yes.
है ना। वो आपको दुख बता रहा है, लेकिन प्राण्या का दिमाग कह रहा होगा कि इसमें दुख की थोड़ी ना बात है, कर रहे हैं तो मजे नहीं होंगे क्या। Now try to think of parents, ये तो हो गया, ठीक है। हम्म, उसके बाद इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट और जो ये अटेंडेंस रेशियो था, यहाँ पे ये चीज क्या दिखा रहा है, that if you went to the school in Bihar nearly half of your elementary class friends would be missing. <laughs> वो मिलेंगे ही नहीं, और जब वो नहीं मिलेंगे प्राण्या तो आप कहाँ मिलोगे फिर, है ना। तो बस वही चीज है, स्कूल बच्चे यहाँ पर कम जाते हैं। तो यहाँ पर अगर इन तीनों सिर्फ एक ती, तीन को देख लें अगर हम लोग, तो हमें क्या देखता है कि बेटर ऑप्शन, भले इनकम कम हो जाए लेकिन क्या दिख रहा है, बेटर ऑप्शन कहाँ है ज्यादा रहने में सहूलियत।
नहीं नहीं, सारे सारे सारे। केरला। हाँ जी जैद सही कह रहे हो, केरला। तो दोस्तों इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion. Next lecture में हम लोग बात करेंगे पब्लिक फैसिलिटीज़ के बारे में कि ये कैसे Development इंश्योर कर सकती हैं पब्लिक फैसिलिटीज़, और ये पब्लिक फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करने की जो जिम्मेदारी होती है वो इंडिविजुअल की खुद की नहीं होती, सरकार की होती है। देश में क्योंकि सरकार जो है वो सोशल सर्विसेज के बारे में सोचती है, तो जनता की भलाई का जो डिसीजन है वो सरकार के हाथ में है। इसको हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much for discussion.